दोस्तों, गर्मी के मौसम आते ही कोयल की आवाज़ कूकने लग जाती है। कोयल काफ़ी मधुर बोलती है। इसकी मीठी आवाज़ को सुनने के बाद आपका मन भी काफ़ी प्रसन्न हो जाता है। हालांकि आजकल कोयल काफ़ी कम ही सुनने को मिलती है। हमारे यहाँ पर पहले अक्सर कोयल बोलती हुई मिल जाती थी, लेकिन अब ये काफ़ी कम हो चुकी है। कोयल एक पक्षी है जो भारत, दक्षिण पूर्व एशिया और ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। मादा कोयल नर से बड़ी होती है और इसका रंग गहरा काला होता है। नर कोयल का रंग हल्का भूरा या काला आपको देखने को मिलेगा। असल में कोयल को भारतीय संस्कृति के अंदर काफ़ी अधिक महत्वपूर्ण स्थान दिया जाता है। इसको कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। इसको अक्सर प्रेम और प्रजनन क्षमता का प्रतीक माना जाता है। इसको वैसे एक पवित्र पक्षी भी माना जाता है। नंबर वन, घर में कोयल बोलना शुभ अशुभ। दोस्तों, बहुत से लोगों के घर में अक्सर कोयल आ जाती है और बोलने लग जाती है, तो आपको बता दें कि घर के अंदर कोयल का बोलना शुभ ही होता है, यह अशुभ नहीं होता है। कोयल को भारत के अंदर एक शुभ पक्षी के तौर पर देखा जाता है। तो आइए जानते हैं कि घर में कोयल बोलने का मतलब क्या होता है। नंबर टू, घर में कोयल बोलना धन का प्रतीक। दोस्तों, यदि आपके घर के अंदर कोयल बोलती है तो इसको धन का प्रतीक माना जाता है। इसका मतलब ये है कि आपके घर के अंदर धन आने वाला है और आपके जीवन के अंदर सब कुछ बढ़िया ही बढ़िया होने वाला है। यदि आपका कहीं पर रुका हुआ धन है तो ये भी वापस आपके पास आ सकता है। नंबर थ्री, घर की छत पर कोयल का बोलना। दोस्तों, यदि आपके घर की छत पर कोयल बोलती है तो यह एक तरह से बहुत ही अच्छा संकेत माना जाता है। इसका मतलब ये है कि आपको अचानक से धन लाभ हो सकता है या आपका कोई रुका हुआ जो धन है वो आपके पास आ सकता है। यह आपके लिए अच्छा है। नंबर फोर, कोयल सुबह सुबह दक्षिण पूर्व दिशा से सुनाई दे। दोस्तों, यदि कोयल सुबह सुबह दक्षिण पूर्व दिशा के अंदर सुनाई देती है तो यह अच्छा संकेत नहीं माना जाता है। माना जाता है कि इसकी वजह से आपको नुकसान हो सकता है। हालांकि मान्यताएं सौ फीसदी सच नहीं होती हैं, बस कुछ जगहों पर सच हो भी जाती हैं। नंबर फाइव, शाम के समय कोयल का सुनाई देना। दोस्तों, यदि कोयल आपको शाम के समय सुनाई देती है तो यह एक बहुत ही अच्छा संकेत होता है। इसका मतलब ये है कि आपको किसी न किसी तरह की खुशखबरी मिल सकती है और आपको इसके लिए तैयार रहना चाहिए। ये खुशखबरी कोई भी हो सकती है। नंबर सिक्स, दोपहर के अंदर कोयल का सुनाई देना। दोस्तों, यदि आप कोई कार्य कर रहे हैं और कार्य के अंदर दोपहर को कोयल सुनाई देती है तो यह एक तरह से बहुत ही अच्छा संकेत होता है। इसका मतलब ये है कि आप जो कार्य कर रहे हैं उस कार्य के अंदर आपको सफलता मिलने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं।
नंबर सेवन, उत्तर दिशा से कोयल की आवाज़ सुनाई देना। यदि आपको उत्तर दिशा के अंदर कोयल बोलती सुनाई देती है तो यह एक बहुत ही अच्छा संकेत होता है। इसका मतलब ये है कि आपके घर के अंदर सुख सुविधा के साधन के अंदर बढ़ोतरी होने वाली है और यह आपके लिए एक बहुत ही अच्छा संकेत है। नंबर एट, किसी पेड़ पर बैठकर koyal ka bolna। दोस्तों, यदि कोयल किसी पेड़ के ऊपर बैठकर बोल रही है तो ये भी एक तरह से अच्छा संकेत होता है। इसका मतलब ये है कि आपको किसी ना किसी तरह का शुभ समाचार मिलने वाला है और आपके घर के अंदर कोई ना कोई शुभ कार्य हो सकता है। नंबर नाइन, बीमार इंसान के लिए अच्छा नहीं माना जाता है koyal ka bolna। दोस्तों, भारत में तो नहीं मगर चीन के अंदर यह मान्यता मौजूद है कि यदि कोयल कोई बीमार इंसान को कोयल सुनाई देती है तो यह अच्छा संकेत नहीं है। माना जाता है कि उस इंसान की जल्दी ही मौत होने वाली है। नंबर टेन, प्रेम बढ़ने का संकेत। कोयल को प्रेम का प्रतीक माना जाता है और यह माना जाता है कि koyal ka bolna आपके घर के अंदर प्रेम को बढ़ाने वाला माना जाता है। आपके घर के अंदर रिश्तों के अंदर ताजगी का ये संकेत होता है। नंबर इलेवन, अफ्रीका में माना जाता है कोयल को बुरा। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि दुनिया भर के अंदर कोयल के बोलने को अलग-अलग तरह से देखा जाता है। यदि हम बात करें अफ्रीका की तो यहाँ पर कोयल को बोलना एक बुरा संकेत माना जाता है और कोयल को अशुभ माना जाता है। यदि किसी को कोयल सुनाई देती है तो ये संकेत देता है कि प्रियजन की मौत होने वाली है और यह बुरी आत्माओं का प्रतीक माना जाता है। केन्या के अंदर यह माना जाता है कि यदि कोई कोयल की आवाज़ को सुनता है तो इसका मतलब ये है कि उस इंसान के साथ दुर्घटना हो सकती है, इसलिए उसे सावधानी बरतने की जरूरत हो सकती है। नाइजीरिया के अंदर कोयल को बुरी आत्मा का प्रतीक माना जाता है। यदि कोई इसकी आवाज़ को सुनता है तो फिर वो किसी तांत्रिक की मदद लेता है, क्योंकि उसे ये डर रहता है कि कोई बुरी आत्मा उसके पीछे लग सकती है। इसके विपरीत घाना में कोयल को अक्सर समृद्धि और खुशी का प्रतीक माना जाता है। नंबर ट्वेल्व, कोयल बोलने का संकेत जापान में। जापान के अंदर कोयल को अच्छा और बुरा दोनों ही तरह का माना जाता है। जापानी लोग कोयल को लंबी आयु और खुशी व समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। ये जीवन के अंदर नए अवसर के आने और भाग्यशाली होने के बारे में संकेत देती है। जापान के अंदर कोयल की पहली कूक को अच्छा माना जाता है और यह अक्सर नई शुरुआत और नवीनता का प्रतीक होता है। जापान में कोयल की कूक की संख्या को अक्सर किसी व्यक्ति के जीवन में आने वाली घटनाओं के साथ जोड़ा जाता है।
जैसे कि कोई कोयल की तीन कूक को सुनता है तो इसका मतलब ये है कि उसका भाग्य बदलने वाला है। नंबर थर्टीन, कोयल से जुड़ी अन्य मान्यताएँ। दोस्तों, कुछ कोयल से जुड़ी कुछ अन्य मान्यताएँ भी मौजूद हैं, तो यहाँ पर हम आपको उन मान्यताओं के बारे में भी बता देते हैं। कूक किसी प्रवासी को दिन के पहले प्रहर में दक्षिण पूर्व दिशा से सुनाई दे तो हानि होने की संभावनाएँ होती हैं। यदि दूसरे प्रहर में कोयल की आवाज़ सुनाई देती है तो गरीबी आती है, और यदि तीसरे प्रहर में कोयल सुनाई देती है तो राजा के दंड का भय हो सकता है, और यदि चौथे प्रहर में कोयल की कूक सुनाई देती है तो शुभ समाचार मिलता है। कोयल की बोली को पूर्व दिशा में दिन के प्रथम प्रहर में सुनता है तो इसका मतलब ये है कि उसका घर में मन नहीं लगेगा। दूसरे प्रहर में सुने तो मालिक की मौत होने के चांस होते हैं, और यदि तीसरे प्रहर में सुनता है तो राजा की तरफ से भय होता है। वह चौथे प्रहर में सुनता है तो राजा की तरफ से लाभ होता है। दिन के प्रथम प्रहर में कोयल की बोली उत्तर दिशा में सुनाई देती है तो ये पत्नी को कष्ट होने के बारे में संकेत देता है। इसी तरह से दूसरे प्रहर के अंदर सुनाई देती है तो घर के मुखिया को कष्ट होता है, और तीसरे प्रहर में कोयल की आवाज़ सुनाई देती है तो सुख सुविधाओं के अंदर बढ़ोतरी होती है, और चौथे प्रहर के अंदर यदि आपको कोयल की आवाज़ सुनाई देती है तो इसका मतलब ये है कि घर में हानि हो सकती है। किसी व्यक्ति को कोयल की बोली पश्चिम दिशा के प्रथम प्रहर के अंदर यदि सुनाई देती है तो ऐसा होने से घर में चोरी की आशंका में बढ़ोतरी होती है। इसी तरह से दूसरे प्रहर के अंदर सुनाई देने पर घर में आग लगने का खतरा होता है। इसके अलावा यदि तीसरे प्रहर के अंदर सुनाई देती है तो प्रियजन की मौत का संकेत होता है, और चौथे प्रहर के अंदर सुनाई देने पर अनजान लोगों से झगड़ा होने का चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाता है। नंबर फोर्टीन, कोयल के बारे में कुछ खास बातें। दोस्तों, कोयल के बारे में एक किस्सा काफ़ी अधिक मशहूर होता है कि कोयल कभी भी खुद का घोंसला नहीं बनाती है, वो अंडे देने के लिए दूसरों का घोंसला प्रयोग करती है। और यह वैज्ञानिक रूप से भी सिद्ध हो चुका है कि कोयल अक्सर अपने अंडे कोए के घोंसले के अंदर रख देती है, और उसके बाद क्योंकि कौवा का बच्चा काला होता है और कोयल का बच्चा भी काला होता है, तो कौवा कोयल के बच्चे को भी पाल लेता है। उसे ये पता नहीं चल पाता है कि बच्चा किसका है। इस तरह से कोयल को किसी भी तरह की मेहनत नहीं करनी पड़ती है, और उसके बाद जब कोयल का बच्चा उड़ने लायक हो जाता है तो फिर वो अपनी बिरादरी के अंदर उड़कर चला जाता है। इस तरह का होते आपको कई सारे वीडियो यूट्यूब पर मिल जाएंगे जिसके अंदर ये दिखाया गया है। कोयल के बच्चे कौवा के अधारा पाले जाते हैं, और एक तरह से देखा जाए तो कोयल एक बुद्धिमान पक्षी होता है जो कौवा को बहुत ही आसानी से चकमा दे जाता है।